Hi guys, I hope you all are doing well and wish you all a very happy Janmashtami. देखो ये वर्ल्ड है ना full of negativity and bad news से भरा हुआ है। आप न्यूज़ चैनल अभी खोल लीजिए, आप परेशान हो जाएंगे, वीडियोस इस तरीके से बन के आ रही हैं। बट द थिंग इज़ कि इतने टफ टाइम में ये हमारे इंडियन फेस्टिवल्स ही हैं जो एक रे ऑफ होप बनकर आते हैं, हमें थोड़े पल की खुशी दे देते हैं ताकि हम लोग थोड़े से नॉर्मल फील करें। फेस्टिवल्स का ऐसा है कि हम लोग बहुत सालों से सेलिब्रेट कर रहे हैं एंड ऑफ कोर्स किसी ना किसी रीज़न से ही सेलिब्रेट कर रहे हैं, लेकिन वो बहुत पुरानी बातें हो चुकी हैं। हमने फेस्टिवल्स इतने टाइम से सेलिब्रेट कर रहे हैं, कुछ ना कुछ डेफिनेटली कंसीव किया होगा, कुछ ना कुछ आइडिया हमें उससे मिला होगा जो हमें समझ लगी है उन फेस्टिवल से। अगर मैं बात करूं Janmashtami की, लेट मी टेल यू कि आपने उससे क्या कंसीव किया है आइडिया, वो बहुत ही पर्सनल और बहुत ही सब्जेक्टिव है। If I talk about myself personal level पर, Janmashtami से मैंने एक बहुत ही प्यारी सी, एक बहुत ही क्यूट सी चीज़ you know ग्रास्प की है कि नो मैटर आपका साइज़ क्या है, अगर आप जितने मर्जी नटखट हैं, जितने मर्जी मिस्चीवियस हैं, आप उस पर्टिकुलर टास्क को कॉन्कर कर सकते हैं अगर आप उसको बहुत ही साफ मन से, पूरी डेडिकेशन से, पूरे हार्डवर्क के साथ कर रहे हैं, तो कोई भी नेगेटिव फोर्स आपको उसको करने से नहीं रोक सकती है, क्योंकि पॉजिटिविटी डेफिनेटली ऊपर ही आती है जब हम लोग पावर्स की बात करते हैं। उसके अलावा देखो, नेगेटिविटी ढूंढना बहुत ही ईजी है, आप कुछ भी कर लो, नेगेटिव नेगेटिविटी को आप इजीली अपने अंदर ग्रास्प कर लेते हैं। पॉजिटिविटी को लेकर जाना, उसको फैलाना बहुत ही एक टास्क है। तो इस वीडियो को आपको शेयर ज़रूर करना है अपने रिलेटिव्स के साथ, क्योंकि इसमें कोई पढ़ाई वाली बात कुछ भी नहीं है, जस्ट एक you know sense of positivity है जो मैं अपनी तरफ से आप लोगों तक पहुंचाना चाहती हूँ। उसके अलावा at the end of the this video मैं कोशिश करूंगी कि हम मैंने जो अपने लड्डू गोपाल का झूला डेकोरेट किया है, जो भी उनके साथ उनको रेडी किया है, उनको मुकुट वगैरह डाला है, आई वॉन्ट कि आप लोग भी वो ब्लेसिंग्स लें ताकि आपका भी दिन बहुत अच्छा जाए। So I see you in my next short video. तब तक के लिए wish you all a very happy Janmashtami again. Bye guys.